बिस्मि लाहिर रह्मान रहीम डियर स्टुडेंट्स अस्सलामों अलेकुम स्टुडेंट्स होपफुली यू आल विल बी फाइन और तेकिं गुद केर अफ यूर्सेल्स और फैमिलीज स्टुडेंट्स चेप्टर नमबर एट नूट्रिशन में हमने प्रीवेस लेक्चर में कॉम्पोनेंट और फूड में कार्वोहाइड़रेट्स और प्रोटिन को डिटेल से डिस्कस किया आज हम थर्ड मेन अनर्जी कॉमपॉनेंट्ट ये एगपिज लिपर उसको डिटेल से डिसकस करेंगे students lipids present in food are composed of fatty acids and glycerol lipids fatty acids and glycerol के मिलने से बनते हैं यह एक structure है triglyceride का इसमें one glycerol students आप देख सकते हैं के one glycerol and three fatty acids combine to form a one molecule of triglyceride that is a lipid lipids जो है वो glycerol और fatty acids के मिलने से बनते हैं एक glycerol और three fatty acids जो हैं वो मिलके triglyceride का molecule बनाते हैं and that is a lipid next energy value की बात करें तो students one gram of lipids contain nine kilo calories of energy mean एक gram lipids को intake करने से nine kilo calories of energy मिलती है अगर इसको हम compare करें carbohydrates और प्रोटीन के साथ तो हमने देखा था कि कार्भो हाइडरेस और प्रोटीन में four kilo calories energy पर ग्राम जो हो मिलती है जबके लिपेट्स में nine kilo calories of energy पर ग्राम सो डबल अमाउंट में energy जो हो मिलती है सो लिपेट एग इस बिक सोर्स अफ एनरजी स्टूरेंट्स अन नेक्स हम थाइपस अपटी असे इसक्षेज को डिसकेस करते हैं यहाँ तो अथापस अपटी असे आप्र पर रज़ प्रस्ट वन आर् unsaturated fatty acids और यह fatty acids glycerol के साथ मिलके जो है लिपर्स को फॉर्म करते हैं स्टुडेंट saturated fatty acids are solid at room temperature जिबके unsaturated fatty acids are liquid at room temperature स्टुडेंट्स अगर हम saturated और unsaturated fatty acids के structure को compare करें तो आप देख सकते हैं कि saturated fatty acids में कार्बन और इसकी long chain में each carbon atom is occupied by the hydrogen atom जबके unsaturated fatty acids में बेटा यह carbon carbon जिसमें double bond है यह एक ऐसा पॉइंट है जहां पर कार्बन कार्बन के दर्मियान में double bond है यहां पर इसकी hydrogen को इन carbon की hydrogen को replace किया है double bond ने तो इच कार्बन atom is not occupied by hydrogen atom saturated fatty acids में carbon carbon single bond जिबके unsaturated fatty acids में carbon carbon double bond double bond unsaturated fatty acids के structure में मुझूद होता है स्टुदेंट्स नेक्स्ट हम sources की बात करते हैं कि कौन सी इसी foods है जिनको इंडेक करने से लिपर्ट्स की जो है वह quantity हमें कितनी मिलती है लिपर्ट्स अर प्रेजन्ट इन फूर्ट्स आर लाइक मिल्क बटर चीज एग मटन फिश ड्राइफ फूट्स कोकोनट्स यह वह फूर्ट्स हैं जिन से रिच अमाउंट में जो है लिपर्ट्स फैट्स ओल वगारा की कौन्ट्टी मिलती है स्टुदेंट्स आर नेक्सट हम फंक्शन डिसकस करते हैं लिपर्ट्स के लिपर्ट्स आर यूष्फुल सोर्स ओअफ एनरजी जैसे के हमने पहले देखा क्या कार्भो हाइड्रेट्स और प्रोटीन्स के हम काबले में लिपर्ट जो है वो डबल अमाउंट में अनर्जी प्रवाइड करते हैं सो लिपर्ट जार बिग सोर्स ऑफ एनर्जी सेकेंड इस यूज्ज तो फॉर्म मेंब्रेंज शीट्स ऑफ नियूरॉन्स एंड हॉर्मोन स्टूडेंट्स हमने सेल बाले जी के चैप्टर में पढ़ा मेंब्रेंज के स्ट्रक्चर को मेंब्रेंज के स्ट्रक्चर में हमने देखा डिटेल से के मेंब्रेंज के स्ट्रक्चर को लिपर्ट प्रोटीन्स और कार्भो हाइडरेट्स जो है वो कंपोज्ड करते हैं यहां पर भी आप देख सकते हैं मेंब्रेंज के स्ट्रक्चर को जिसमें लिपर्ट्स जो हैं मजूद होते हैं प्रोटीन्स और कार्बो हाइड्रेट्स और इसके इलावा नियूरॉन्स जो के स्ट्रक्शल यूनिट है और नर्वस सिस्टम का तो उनकी नियूरॉन्स की चीड फॉर्मेशन भत इंपोर्टन रोल फ्ले करते हैं और अन्हार्मून्स की 거ार्मेशन में बहुत रोट्रोटन रोल प्ले करते है तो यह तो कुछ फंक्ट्शन से है लिपर्ट्स की है स्टुडेंट्स आ आज हमने लिपर्ट्स जो थर्ड मेनँ अनर्जी इनके structure को और sources of लिपर्स को detail से discuss किया i hope कि आपको इसका concept clear हो गया होगा students अगर आपको कोई भी confusion है कोई भी question है बटा तो आप question करें पूछे point clear करें thank you